दस वर्सों के अखंड एक निष्ट अभिरत सेवा भाव से की हुए कार्य को देश की जनता ने जी भरकर के समर्थन दिए रहे हैं देश की जनता ने आशिर्वाद दिये हैं आधरिनिया स्वाफति जी इस चुनाओं में देश वाद्शों के विवेक बुद्धी पर गर्व होता है क्योंकि उन्होंने प्रपयगंडा को परास्त कर दिया है देश की जनता ने परफॉर्मंस को प्राथ्विक का दिया है भं की राजनीती को देश वाथ्यों ने ठुकराया है और वरोसी की राजनीती पर विजय की महव्यक्त सम्मिधान के 75 वे वर्ष में हम प्रवेश कर रहे हैं इस सदन के लिए भी ये पढ़ाव विशेस है क्योंकि इसे भी 35 सा हुए है और इसलिए एक सुहक सहियोग है आदेने सवाबती जी मेरे जैसे बहुत लोग है इस देश के सारवजेनिक जीवन में जिनके परिवार में कोई गाउं का सरपंज भी नहीं रहा है गाउं का प्रदान भी नहीं रहा है राजनिती से कोई सरोकार नहीं रहा है लेकिन आज अनेक महत्वकों पदों पर पहुँच करके देश की सेवा करता है और उसका कारण बाबा साब आमबेड करने जो संविधान दिया है उतने हम जैसे लोगों आउसर दिया है और मेरे जैसे अनेक लोग है जिनको बाबा साब आमबेड कर द्वारा दिये गए संविधान के कारण यहां तक आने का आउसर मिला है और जन्ता जनारदन ने उत्पर महर लगाई तीसरी बार आने का मोगा में गया आदलिया सभापती जी संविधान हमारे लिए यह कोई आर्टिकल्स का कमपाइलेशन मात्र नहीं है हमारे लिए उसका स्पिरिट भी और उसके शब्द भी बहुत मुल्यवान है और हमारा मानना है कि किसी भी सरकार के लिए नीती निधारन में कार्य कलापों में हमारा संविधान लाइट हाउस का काम करता है दिशा दर्शक का काम करता है हमारा मार दर्शक का आदे लिए सभापती जी मुझे आथ है मैंने जब लोकसभा में हमारी सरकार के तरफ से कहा गया कि हम 26 नमंबर को संविधान दिवस के रुपर बनाएगी तो मैं हरान हूँ जो आज संविधान की प्रत लेकर के कूदते रहते हैं दुनिया में लहराते रहते हैं उन लोगों ने विरोध किया था 26 जनवरी तो है तो संविधान दिवस क्रोण आएगी और आज संविधान दिवस के माद्दम से आज संविधान दिवस के माद्दम से देश के स्कूल कॉलेकिज में सम्मिधान की भामना की सम्मिधान की रता में क्या भूमिका रही है देश के वनमान में महप्रुस हो जे सम्मिधान के निरमान में इन कारों से कुछ चीजों को छोड़ने का निरने किया कब शेकर करने का निरने किया इसके वीषे में हमारे स्कूल कॉलेजिज में विस्तार से चर्चा हो निबंदस परदाये हो चर्चा सबाये हो एक व्यापक रूप से सम्विधान के प्रती आस्था का भाव जगे और सम्विधान के प्रती समझ भिक्सित हो देश वांचियों के लिए आने वाला पूरा कालखन सम्विधान हमारी सबसे बड़ी प्रेणा रहे इसके लिए हम कोशिश करते रहे हैं और अब जब 75 वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं तो हमने इसे एक जन उत्सव के रुप में राष्ट व्यापी उत्सव बनाने करता है और इसे देश के कौने कौने में सम्विधान के भावना को सम्विधान के किसे को मकसद है उसके विशे में भी देश को आउगत कराने का फ्यांस है कर दो